W C L के पेच एरिया की यह शिवपुरी खदान है। यह खदान दो हज़ार बारह में शुरू की गई थी और तब से यहाँ कोयला निकालने का काम लगातार जारी है। यहाँ का कोयला इसी खदान के पास एक बड़े डंपिंग यार्ड में लोड किया जाता है। इस डंपिंग यार्ड में रोजाना लगभग दो हज़ार से तीन हज़ार टन कोयला डंप किया जाता है। इस मिट्टी के बने डंप यार्ड की जमीन पर कम से कम फ्लोर आर एल सात सौ तेईस मीटर एवं ऊपर के आर एल से सात सौ चौंतीस मीटर है, जिस पर कोयला डंप किया जाता है। इस डंप यार्ड में तैनात खदान सर्वेयर और अधिकारी इस स्टॉक को मेजर कर उसका आर एल लेते हैं एवं कोयले की मात्रा गणना द्वारा निकालकर ए जी एम को रिपोर्ट किया जाता है। दिनांक पंद्रह जनवरी दो हज़ार तेरह को अचानक सुबह सी बी आई की टीम ने शिवपुरी ओपन कास्ट खदान पेच क्षेत्र में कोल स्टॉक नापने की शुरुआत की।
एक दूसरे से इंट्रोडक्शन हमारे विटनेस है ना सर।
हाँ सर, हाँ नहीं,
आप हैं दत्ता साहब, एरिया सर्वे ऑफिसर, हमारे आप इंडिपेंडेंट विटनेस हैं। आप बी एस एन एल से हैं ना जी। आप हैं और आप
चलना और
इनकी उपस्थिति है। विजिलेंस ऑफिसर को तो आप पहले से भी जानते हैं।
जी ठीक।
आप हैं एरिया जी एम साहब, इंचार्ज ऑफिसर हैं आज के।
चलना और
ओरिजिनल अभी जो मतलब यहाँ पे जो पदस्थ हैं सोनकर साहब, वो शायद छुट्टी पे हैं। साहब दोनों चार्ज देख रहे हैं, एडिशनल चार्ज जी एम ऑपरेशन का और ये आप सब एरिया मैनेजर साहब हैं, ठीक है।
तो आप तो फिर वहाँ भी जाएंगे।
और ये हमारे जो है विजिलेंस ऑफिसर हैं, जिनकी तरफ से मतलब सर्वेयर हैं, जो आज अपना मेजरमेंट काम कर रहे हैं। आप जो है माइंस।
उन्हें जो प्लान दिया गया था वह मूल प्लान जो मैंने आठ जनवरी दो हज़ार बारह को अप्रूव किया था उसके अनुसार नहीं था, क्योंकि कोल स्टॉक में कोयला मूल प्लान में दिखाई गई सीमाओं से बाहर गिर गया था। अंततः नया प्लान बनाकर उन्हें दिया गया था, जिसमें मूल प्लान के बाहर के फ्लोर आर एल इंटरपोलेट या एक्स्ट्रापोलेट करके बनाए गए थे। कोयला गिर जाने से सर्वेयर द्वारा फ्लोर आर एल ले पाना संभव नहीं था। अंततः वही एक्स्ट्रापोलेटेड आधारित प्लान सी बी आई को दिया गया, जिसमें सी बी आई को बारह हज़ार तीन सौ तिरासी दशमलव शून्य आठ टन कम कोयला नपा और असत्य पर आधारित आर एल के साथ कानूनी केस बना दिया। ज्वाइंट डायरेक्टर सी बी आई को उक्त तथ्य बताए गए, परंतु सी बी आई ने इन तथ्यों को अस्वीकार कर दिया, जबकि कोयला उठाने के बाद आर एल का सत्यापन कोयला स्टॉक में जाकर सी बी आई ने किया होता तो दूध का दूध और पानी का पानी हो जाता।
जब मैंने अपना रिप्रेजेंटेशन एक जुलाई दो हज़ार तेरह को दिया, तब मुझे इस आधार पर शिवपुरी साइट के कोल स्टॉक का सी बी आई द्वारा पुनः निरीक्षण की उम्मीद थी, परंतु उन्होंने अनेकों प्रकार से इसे निरस्त कर दिया। यद्यपि उन्हीं के द्वारा प्रस्तुत दस्तावेजों में श्री तपन कुमार बंदोपाध्याय सर्वेयर सिंगरौली द्वारा अपने कथन में अंत में ये कहा कि सही ग्राउंड प्रोफाइल का पता लगाने के लिए अनुमोदित स्टॉक यार्ड में रखे गए कोयले को हटाकर फिजिकल टोटल स्टेशन से पुनः ग्राउंड प्रोफाइल लिए जाने के बाद ही प्लान नंबर दो में अंकित कोऑर्डिनेट्स एवं आर एल का सत्यापित किया जा सकता है। जब चार अक्टूबर दो हज़ार तेरह को उक्त वर्णित भाग से कोयला हटाने पर एरिया व डब्ल्यू सी एल हेडक्वार्टर की टीम ने सर्वे किया तो मेरे द्वारा दिए गए आर एल सत्यापित हो गए। इन सेक्शन द्वारा जो आर एल चार अक्टूबर दो हज़ार तेरह को एरिया व डब्ल्यू सी एल हेडक्वार्टर की टीम ने लिए थे और जो आर एल पंद्रह जनवरी दो हज़ार तेरह को सी बी आई ने लिए थे, दोनों कंपनियों द्वारा लिए गए आर एल में स्पष्ट अंतर देखा जा सकता है। चूंकि मेरे रिप्रेजेंटेशन को गलत सिद्ध करने के लिए असत्य आधारहीन कहानियां बनाई गई, जिसमें जुलाई दो हज़ार तेरह में भारी बारिश से स्टॉक की मिट्टी बहना बताया गया है। चूंकि वे भूल गए कि मेरा रिप्रेजेंटेशन एक जुलाई दो हज़ार तेरह को ही दिया गया था। क्या एक जुलाई दो हज़ार तेरह को दिए गए आर एल जुलाई दो हज़ार तेरह की बारिश से पहले उत्पन्न हो गए? अर्थ स्पष्ट है कि उक्त कहानी झूठी एवं मनगढ़ंत है और मेरा रिप्रेजेंटेशन सही था।
काला वाला जो वो भी है, ये उसमें सिर्फ डला, वहाँ डला हुआ दिख रहा है, काला हुआ दिख रहा है वहाँ डला हुआ, ठीक है, डाला उसी में से आपने इतना ही पार्ट डाला ना,
हाँ हाँ, डाला है उसी में से। इसमें इसमें से ये वाला मटेरियल को तो उसमें लेके डाला और हाँ हाँ बस इतना ही डाला।
लेकिन मुझे एक, मैं जो पूछ रहा हूँ मैं जो पूछ रहा हूँ इतना ही डाला, इतना ही डाला, तो ये पहले स्टॉक यहाँ तक रहा होगा, स्टॉक का लेवल यहाँ तक रहा होगा पहले, ए, ए जैसी था, ठीक है, ए जैसी था पहले, मतलब ये
ये मटेरियल जो है ना सर। हाँ कौन सा सर? हाँ जी ये तो एज देख रहे हैं ना सर, एज एज है ना। हम्म माने हाँ इतना गैप हो गया है और क्या,
ये इतना गैप हो गया है, तो इतना ये ये गैप अभी मतलब आप कहते हैं कि उस दिन जो बारिश हुआ उसमें इतना मिट्टी उठाया, तो ये कितना होगा, दो हज़ार, तीन हज़ार, एक हज़ार, कितना होगा?
माने ये स्लाइड किया देख लेते हो गए, मेजरमेंट कर लेने से काउंट काउंटिंग में है।
हैं? नहीं मेजरमेंट करें क्या?
हाइट है, हाइट हाँ, ये लेंथ मान लीजिए सर तीस पैंतीस मीटर होगा।
कितना होगा? दो मीटर हाइट है, दो मीटर हाइट, तीस मीटर लंबा होगा, बीस दस मीटर चौड़ा होगा, पैंतीस इंटू दस तीन सौ पचास इंटू दो चार दो सात सौ हज़ार किलोमीटर मान लो।
हाँ दस हाँ दो सात सात
सर ये ये क्रीज पॉइंट है ना,
वन पॉइंट फाइव सात पंचा पैंतीस।
हैं?
ये एक्स्ट्रा पॉइंट है ना?
नहीं, एक्स्ट्रा पॉइंट नहीं है ये, मतलब पहले की पुरानी ओरिजिनल पॉइंट है। क्यों ये ओरिजिनल है?
ये
अच्छा एक चीज़ बताइए, मतलब वो आपने स्लाइड किया, ये तो ओरिजिनल है ना, ये वाले इधर इधर ये वाले ओरिजिनल है ना, ये तो ये तो पहले से ही है ना, तो आपके चार्ज लेने ये आपने डिस्टर्ब नहीं किया।
कौन सा? नहीं ये नहीं ये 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 ना, मैं डिस्टर्ब नहीं किया इसको।
हम्म।